नमस्कार, प्रणाम, स्वागत है आपका प्यार से चैनल techby SP में। राजस्थान संविदा कर्मियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल के सामने आ रही है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने ऐलान कर दिया है कि संविदा कर्मियों के हित में कार्य किया जाए। वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए। इससे क्या होगा, राजस्थान से संविदा कर्मी से जितनी भी अपडेट आएंगी सबसे पहले आपको देखने और सुनने को मिलेगा। मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि माननीय मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा जी ने ऐलान कर दिया एक मंच से। उन्होंने कहा है कि राजस्थान के सभी संविदा कर्मियों का, जितने भी संविदा कर्मी का नियमितीकरण पेंडिंग में पड़ा है, आप लोग जो है संविदा कर्मियों का नियमितीकरण कल से शुरू कर दीजिए। यानी माननीय मुख्यमंत्री जी ने ऐलान कर दिया है कि आप लोगों का नियमितीकरण की प्रक्रियाएँ जो है कल से शुरू हो रही हैं। तो कल से राजस्थान में नब्बे हज़ार संविदा कर्मियों का नियमितीकरण शुरू हो जाएगा। आप लोग भी कई चैनलों के माध्यम से देखे होंगे कि माननीय भजन लाल शर्मा जी ने ऐलान जो किया है कि नब्बे हज़ार संविदा कर्मियों का नियमितीकरण कल से शुरू हो जाएगा। तो राजस्थान के सभी संविदा कर्मियों के लिए बहुत खुशी की बात है कि कल से जो है फिर से आप लोगों का नियमितीकरण शुरू हो जाएगा। अब रही बात कि कौन कौन सा विभाग नियमित हो रहा है, तो मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि इसमें पंचायत सहायक पहले नंबर पे है, ठेका प्रथा, जनता जल योजना, विद्युत विभाग, ऐसे बहुत सारे जो है विभाग हैं। आप लोगों को नियमितीकरण जिनका होगा, लगभग आठ विभाग को जो है राजस्थान सरकार ने ऐलान किया है कि आठ विभाग को पहले नियमितीकरण शुरू कर दिया जाए, यानी दिसंबर महीने में ही आप सबको नियमित कर दिया जाएगा। और आप लोगों का जो ज्वाइनिंग लेटर होगा वो जनवरी में आपको नए साल के तोहफा के रूप में जनवरी में आप लोगों को दिया जाएगा। और रही बात कि अनुभव, कितना अनुभव होगा, जैसे पहले आईएएस पैटर्न के थ्रू आप लोगों का नियमितीकरण होता था, लेकिन इस बार जो है आईएएस पैटर्न के थ्रू आप लोगों का नियमितीकरण नहीं होगा। इस बार अगर आपका अनुभव पाँच साल का है तो आप लोगों का नियमितीकरण शुरू हो जाएगा। जैसा कि पहले था आईएएस पैटर्न के थ्रू आप लोगों का नियमितीकरण शुरू होता था, उसमें आप लोगों का अगर पंद्रह साल का अनुभव है तो उसको पाँच साल ही काउंट होता था। लेकिन इस बार जो है नए मुख्यमंत्री जी ने ऐलान किया है कि जिनका भी अनुभव पाँच साल का है उन लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, उनको भी नियमित किया जाएगा। यानी अब जो है पाँच साल वालों को भी मौका मिल रहा है। राजस्थान सरकार ने ऐलान किया है कि आप लोगों का नियमितीकरण जो है शुरू हो जाएगा। तो टोटल जो है नब्बे हज़ार संविदा कर्मियों का नियमितीकरण शुरू हो रहा है। उम्मीद है आप लोग भी कई चैनलों के माध्यम से देखे होंगे। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके जाइएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय राजस्थान।